Good morning दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं प्रशांत ब्रह्मभट्ट अपने चैनल Chiranjeevi Classes पर। I hope आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं और जो अपना बैच चल रहा है इसको एंजॉय कर रहे हैं। Algebra चल रहा है और Algebra में आपने बहुत कुछ सीखा होगा अभी तक, ठीक है, बहुत कुछ पढ़ चुके हैं अपन Algebra में। अभी अपन जो पढ़ने जा रहे हैं ध्यान से समझने की कोशिश करना। अपन ने 2018 मेंस के क्वेश्चन थ्योरी में ही पढ़ लिए हैं, 2020 के क्वेश्चंस मैंने आपको करवा दिए हैं जिसकी क्लास कल आ गई थी, और आज जो ये क्लास आ रही है 2019 के मेंस के क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। ये मेंस के क्वेश्चंस मैंने करवा दिए हैं आपको, सीजीएल मैंने आपको 2021 करवा दिया है, ठीक है, सीएचएसएल मैंने 2021 करवा दिया है, सीजीएल मैंने आपको 2018 थ्योरी में ही करवा दिया है, और 2019 जो है मैंने आप लोगों को, अ, उसकी क्लास जो जितने भी क्वेश्चंस थे 80 क्वेश्चंस जो थे वो भी मैंने आपको करवा दिए हैं। बहुत कुछ मैंने आपको करवा दिया है। सीपीओ नहीं करवाया क्योंकि वो पूरा रिपीटेड है, ठीक है, घबराना मत, बिल्कुल रिपीटेड है, बिल्कुल रिपीटेड, ठीक है। अभी जितने भी क्वेश्चंस देखोगे ना तुम सारे, जो ये जो मैंने पढ़ा दिए इन्हीं से इन्हीं के सिमिलर क्वेश्चंस होंगे, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं मिलेगा तुमको, कोई सी बुक उठा लेना जो तुमसे ना बने, ठीक है। बहुत ईजी चीज़ है, सब कुछ हो जाएगा तुमसे, बस समझने की और सीखने की जरूरत है। अब आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखो, अब इस क्वेश्चन को देखो और ये बताओ कि मैंने तुमको ये सीएचएसएल 2021 में करवाया है कि नहीं करवाया है। मैंने ये क्वेश्चन तुमको उस टाइम भी बोला था कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और तुम दे सकते हो कि 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है और ये दोबारा कब आया है, ये रिपीट कब हुआ है, 2021 सीएचएसएल में रिपीट हुआ है। कब हुआ है? 2021 सीएचएसएल में हुआ है, ठीक है। वन ऑफ द मोस्ट मेरे को ईजीएस्ट क्वेश्चन लगता है ये, और बहुत ईजी है ये, समझने की कोशिश करना। इसको मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ, लेकिन दोबारा समझा देता हूँ आप लोगों के लिए। ये 27x प्लस वाई का होल क्यूब है, तो 27 बाहर इसलिए दे रखा है क्योंकि 3 का क्यूब है, तो अंदर जाएगा तो क्या जाएगा, 3 जाएगा अंदर, क्या जाएगा अंदर, 3 जाएगा। तो ये कितना होगा, 3 plus three Y upon, sorry sorry three x plus three Y का होल क्यूब हो जाएगा। यहाँ पे ये जो 2, अ, क्या है, ये आपका 8 है, तो 8 का क्या जाएगा अंदर, 2 जाएगा, तो क्या आएगा माइनस का two x minus two Y का होल क्यूब हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। अभी क्या होगा, A cube minus B cube, तो तुम क्या बोलोगे, इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, ए प्लस बी होगा, तो क्या होगा three x plus three Y है ना minus two x plus two Y हो जाएगा, ठीक है। फिर तुम बोलोगे इसका स्क्वायर होगा, स्क्वायर स्क्वायर होगा प्लस इसका स्क्वायर होगा ना सबसे पहले, जब तुम इसका स्क्वायर करोगे, होल स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, nine x square plus nine Y square plus three three जा nine into two eighteen X Y हो जाएगा, ठीक है। फिर क्या आएगा, इसका स्क्वायर एडिशन में आएगा तो क्या आएगा तुम्हारा प्लस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का four Y square माइनस कितना आएगा तुम्हारा, तुम बोलोगे एट एक्स वाई आएगा, ठीक है मेरे भाई। फिर तुम्हारा क्या आएगा, तुम बोलोगे प्लस में इन दोनों का इंटू आएगा। जब तुम इसको इससे इंटू करोगे तो कितना आएगा, तुम बोलोगे सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा। जब तुम इसको इससे इंटू करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, माइनस का सिक्स एक्स वाई आएगा। जब तुम इसको इससे इंटू करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, प्लस का सिक्स एक्स वाई आएगा। जब तुम इसको इससे इंटू करोगे तुम्हारा कितना आएगा, माइनस का वाई स्क्वायर आएगा, ठीक है मेरे भाई। इससे ये कट गया तो यहाँ पे कितना आया तुम्हारा, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स वाई स्क्वायर आ गया, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ पूरे, ये ब्रैकेट में था सब कुछ, सॉल्व करता हूँ तो ये कितना होता है, nine x square plus four x square plus six x square, तो ये कितना हो गया तुम्हारा, नाइनटीन एक्स स्क्वायर हो गया है। Nine y square plus four y square minus six y square, तो ये कितना आएगा तुम्हारा, माइनस का सेवन वाई स्क्वायर आ जाएगा। कोई प्रॉब्लम? तुम बोलोगे बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। एटीन एक्स वाई में से माइनस का एट एक्स वाई करोगे तो कितना आएगा, प्लस का टेन एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। और इधर कितना चल रहा है देखो, ये टू, क्या है, माइनस का टू एक्स है, ये कितना है, प्लस का थ्री एक्स है, ये दोनों तो ऐड हो जाएंगे, तो ये कितना बनाएगा तुम्हारा, फाइव वाई प्लस एक्स आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से समझ में आया कि नहीं आया? अब तुमको क्या करना है, कंपेयर करना है, ठीक है। कंपेयर करना तुम्हारे को, ये चीज किसके इक्वल गिवन है, तुम बोलोगे equals to x plus five y, x plus five y, ठीक है। ब्रैकेट क्या है तुम्हारा, a x square plus b y square plus c x y. ये क्वेश्चन मैंने सिर्फ इसलिए कराया क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट हो रहा है। सी की वैल्यू कितना आ गई, टेन आ गई है। बी की वैल्यू कितना आ गई, माइनस का सेवन आ गई है। ए की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, नाइनटीन आ गई है। तो भाई कितना आ गया आपका आंसर, आप बोलोगे अच्छा सी माइनस का सी ले रखा है ना यहाँ पे, यहाँ पे माइनस का सी है, ठीक है। तो ए कितना है तुम्हारा नाइनटीन, बी कितना है तुम्हारा माइनस का सेवन, और इसने सी क्या लिया है तुम्हारा माइनस का टेन, तो ये कितना आ गया तुम्हारा आंसर। अरे क्या गलती कर दी अपन ने, क्या गलती कर दी अपन लोगों ने, क्या गलती कर दी अपन ने। बी वाई स्क्वायर सही तो है, सही है, सही है। ये कितना हो गया, नाइनटीन हो गया, ठीक है, ठीक है, नाइनटीन माइनस सिक्स, अच्छा हाँ हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है। अपन ने क्या गलती करी है देखो, अपन ने बी कितना लिया है, माइनस का कितना है, सेवन है, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है भाई, प्लस का सेवन ही तो बोल रहा है, सही तो है, प्लस प्लस, अरे ये प्लस आएगा, ये गलती कर दी अपन ने यहाँ पे, क्या आएगा, प्लस आएगा, ठीक है। ये सिली मिस्टेक्स मत करना आप लोग, ठीक है। कितना होगा, प्लस नाइन, क्या बोलते हैं, nine y square plus four y square minus six y square, तो कितना आएगा, प्लस का सेवन वाई, तो बी की वैल्यू कितनी आएगी तुम्हारी, प्लस का सेवन आएगी, तो ये कितना होगा तुम्हारा, ट्वेंटी सिक्स हो गया, ट्वेंटी सिक्स माइनस टेन कितना आएगा तुम्हारा आंसर, सिक्सटीन आएगा। तो ऑप्शन बी क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, बहुत इजी क्वेश्चन है। If 3x square minus 5x plus 1 equals to 0, then the value of x square plus 1 upon 9 One upon nine x square, ठीक है। समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी क्वेश्चन है। अगर मैं इसको देखता हूँ तो तुम क्या बोलोगे भाई, इसमें से इसकी अगर वैल्यू निकालूं, इसको क्या करना पड़ेगा मेरे को, x से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये कितना होगा, three x square upon x minus five x upon x plus one upon x equal to कितना हो गया, जीरो हो गया। इससे ये उड़ गया, इससे ये उड़ गया, तो ये कितना है, three x plus one upon x equals to कितना है तुम्हारा, फाइव आया, ठीक है। Three x plus one upon x equals to कितना है, फाइव आया। लेकिन अगर मैं क्वेश्चन में देखता हूं तो मेरे को यहाँ पे ही कितना चाहिए, नाइन चाहिए। तो ये चीज़ किससे बन रही होगी तुम्हारे को पता होना चाहिए, चीज़ बनेगी x plus one upon three x से बनेगी। तो मेरे को यहाँ पे भी क्या बनाना पड़ेगा, x plus one upon x three x बनाना पड़ेगा। तो मेरे को यहाँ पे थ्री एक्स चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इस पूरी इक्वेशन में थ्री से क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा। समझ में आया कि नहीं आया? इस थ्री से थ्री कट जाएगा, तो मेरा x plus one upon three x equals to कितना आ गया भाई, फाइव बाई थ्री आ गया। यहाँ तक समझ में आई कि नहीं? तुम बोलोगे बिल्कुल समझ में आ गई। इसका होल स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा, x square plus one upon nine x square equals to इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, पच्चीस अपॉन नौ, ठीक है, माइनस कितना आएगा, तुम बोलोगे दो अपॉन तीन आ जाएगा। ये जो तीन है ना, ये तीन ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देखो इसको नौ बना दो, ऊपर नीचे तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना आ जाएगा तुम्हारा उन्नीस अपॉन नौ, कितना आ गया उन्नीस अपॉन नौ। इसका मतलब कितना है तुम्हारा दो एक बटा नौ। तो ऑप्शन डी क्या है तुम्हारा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, बहुत इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा भाई, nine x square plus y square equals to कितना thirty seven and x y equals to two है, then the value of twenty seven x square plus y square, sorry देखो दोबारा से देखो, nine x square plus y square equals to thirty seven and x y equals to two है, then the value of twenty seven x cube plus y cube equals to क्या होगा। तो तुम बोलोगे twenty seven x cube plus y cube किससे बनेगा, तुम बोलोगे थ्री एक्स, मेरे को क्या चाहिए थ्री एक्स प्लस वाई चाहिए, क्योंकि जब मैं इसका होल क्यूब करूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, twenty seven x cube plus y cube आ जाएगा। इस तरीके से समझ में आनी चाहिए चीज़ों को, तुम्हारे को समझना पड़ेगा। और अब देखो क्वेश्चन बहुत इजीली बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि मेरे को यहाँ पे दे रखा है nine x square plus y square. अब मैं उसको देखता हूँ तो क्या लिखा है तुम्हारे को, nine x square plus y square किसके बराबर दे रखा है, थर्टी सेवन के बराबर दे रखा है। अगर मैं इस चीज़ को देखने की कोशिश करता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ, तो तुम्हारे को दे रखा है a square plus b square, तो मेरे को यहाँ पे कितना चाहिए, तुम बोलोगे प्लस टू बी चाहिए, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। तो समझने की कोशिश करना, टू तो मैंने ये एक बार के लिए लिखा मैंने, क्या चाहिए मेरे को, प्लस टू ए बी चाहिए। समझना एक बार के लिए इस चीज़ को बहुत प्यार से समझने की कोशिश करना, ठीक है भाई। तुम बोलोगे कि ए के अंदर क्या है तुम्हारा, ए जो ये चीज़ है इसको देखता हूँ तो ये किससे बना होगा, तुम बोलोगे थ्री एक्स से बना होगा। किससे बना होगा, थ्री एक्स से बना होगा। तो ये आ गया तुम्हारा थ्री एक्स, ये आ गया तुम्हारा वाई। अब तुम्हारा एक्स वाई की तुम्हारे क्वेश्चन में वैल्यू दे रखी है, कितनी दे रखी है, टू दे रखी है, कितनी दे रखी है, टू दे रखी है।
समझ में आया कि नहीं आया? और ये कितना है तुम्हारा A square plus B square plus two A B, समझ में आया? तो अगर मैंने यहाँ पे ये चीज़ ऐड करी है तो मेरे को यहाँ पे भी ऐड करनी पड़ेगी। तो ये कितना है सत्ताईस, सैंतीस प्लस ये कितना होगा चार बारह, कितना ऐड करना पड़ेगा इधर बारह, क्योंकि मैंने बारह इधर भी ऐड करा है। मैंने किसमें ऐड करा है, यहाँ पे ऐड करा है। देखो समझने की कोशिश करना। तो अब ये क्या बन चुका है, एक परफेक्ट स्क्वायर बन चुका है। मतलब तुम्हारे पास क्या है कि nine x square plus y square plus, समझने की कोशिश करना है कितना आएगा, सिक्स एक्स वाई आया था, ठीक है, और ये कितना होगा तुम्हारा फोर्टी नाइन हो गया, ठीक है मेरे भाई। अगर इस चीज़ को मैं तमीज़ से देखता हूँ तो ये क्या बन गया है तुम्हारा थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर बन गया है, जो कि किसके इक्वल है, फोर्टी नाइन के इक्वल है। तो तुम बोलोगे थ्री एक्स प्लस वाई जो गया मेरा किसके बराबर आ गया, सात के बराबर आ गया है। अब तुमसे क्या पूछ रहा है भाई, सत्ताईस x cube plus y cube, तो मतलब तुम क्या करो इसका होल क्यूब कर दो और इसका भी होल क्यूब करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तुम बोलोगे कितना हो गया तुम्हारा सत्ताईस x cube plus y cube plus three x y into ये कितना आएगा, ये वाली चीज़ आएगी। यहाँ पे कितना आएगा, ए प्लस बी आएगा। ए प्लस बी कितना है तुम्हारा थ्री एक्स प्लस वाई है, और जो कि किसके इक्वल है, सेवन के इक्वल है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा सेवन इक्वल टू सेवन का क्यूब, तो ये कितना होगा थ्री फोर्टी थ्री होगा। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ। अब बोलोगे एक्स वाई, एक्स वाई की जो वैल्यू कितनी दे रखी है तुम्हारे को, टू दे रखी है तो टू रख दो। तो ये कितना गया नौ अट्ठारह, अट्ठारह इंटू सात करोगे तो कितना आएगा मेरे भाई, ठीक है। तो ये कितना हो गया भाई थ्री फोर्टी थ्री, और अट्ठारह इंटू सात करोगे तो कितना आएगा बताओ, एक सौ छब्बीस आएगा क्या, कितना आएगा मेरे भाई, अठारह इंटू सात करोगे तो कितना आएगा बताओ। अगर तुमसे टेबल नहीं याद हो रही है तो समझने की कोशिश करना। एक चीज बहुत प्यारी समझाता हूँ, अठारह को ऐसे लिख सकता हूँ दस प्लस आठ इंटू सात, लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता? तुम बोलोगे बिल्कुल लिख सकते हो, लेकिन अब यहाँ पे भी तुम्हारी कैलकुलेशन तुमको तेज करनी ही पड़ेगी इस तरीके से बनाने के लिए भी। ये कितना हो गया सत्तर और ये कितना हो गया भाई तुम्हारा फिफ्टी सिक्स। सत्तर में फिफ्टी सिक्स जोड़ोगे तो कितना आएगा भाई तुम्हारा वन ट्वेंटी सिक्स ही तो आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये चीज तुम्हारे माइंड में आनी चाहिए और बहुत तेजी से आनी चाहिए। सत्तर प्लस फिफ्टी सिक्स कितना होता है, एडिशन तुम्हारा जो एडिशन है ना वो भी तुम्हारा तेज होना चाहिए। सत्तर प्लस फिफ्टी सिक्स कितना होता है, वन ट्वेंटी सिक्स होता है। समझ में आया कि नहीं आया? तुम बोलोगे बिल्कुल समझ में आ गया, ठीक है। तो क्या करोगे भाई, इसमें से तुम कितना माइनस करोगे, वन ट्वेंटी सिक्स माइनस कर दोगे। तो भाई इसी को ऐसे माइनस करोगे कितना आएगा, सात आ जाएगा, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, और ये कितना आ गया तुम्हारा दो सौ सत्तर आ गया। तो इसका आंसर कितना है तुम्हारा दो सौ सत्तर आया, ठीक है। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, ठीक है। दो क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं इसमें, एक ये वाला, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन टाइप, और एक और होगा, ठीक है, लेकिन बहुत ईजी है ये क्वेश्चन, ठीक है। अगर मैं इस क्वेश्चन को यहीं समझाने की कोशिश करूं तो देखना एक बार कितना रहेगा, zero point zero two zero three into two point nine two upon zero point seven into zero point zero three six five into two point nine divided by, इस चीज को बाद में देखता हूं, लेकिन अगर इस चीज को देखता हूं तो यहां पे देखो कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो मतलब जितने भी पॉइंट है ये देखो ये कट गए कि नहीं कट गए। सबसे पहले ये काम करो, ठीक है। तो तुम्हारे पास ये चीज आई क्या, समझने की देरी थी इसको, बस ये आई क्या तुम्हारे पास टू जीरो थ्री इंटू कितना है टू नाइन्टी टू अपॉन में कितना है तुम्हारा सेवन इंटू थ्री सिक्सटी फाइव, ठीक है, और ये कितना है तुम्हारा ट्वेंटी नाइन आया है, ठीक है। सात से ही कट रहा है, तुम बोलोगे इसको सात से काटता हूँ तो ये कितना होता है मेरे भाई, सात से काटता हूँ दो, सात दो और नौ, तो ये कितना आ गया ट्वेंटी नाइन। तो भाई ये ट्वेंटी नाइन से ये ट्वेंटी नाइन भी कट गया, ठीक है मेरे भाई। ये कितना है two ninety, two ninety two upon sixty five, ठीक है, two ninety two upon sixty five. भाई इसको अगर मैं काटता हूँ एक बार के लिए सेवेंटी थ्री से, तो ये सेवेंटी थ्री फोर जा होता है, ये कितना होता है सेवेंटी थ्री फाइव जा होता है। जब अपन ने इसकी काटा पिटी करी तो अपने पास कितना है फोर बाय फाइव। अब डिवाइड वाली चीज़ों को लेकर के आओ, ये क्या चल रहा है तुम्हारा A square minus B square चल रहा है, ठीक है, क्या चल रहा है A square minus B square चल रहा है, या फिर क्या चल रहा है, एक बार देखते हैं, ठीक है, एक बार देखते हैं। तो तुम बोलोगे ऊपर हो जाएगा तुम्हारा ए प्लस बी, नीचे हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, A square minus B square, तो कितना होगा बारह पॉइंट बारह, एट पॉइंट एक दो, ठीक है। तो ये कितना आ गया तुम्हारा चौबीस और ये कितना आ गया तुम्हारा बीस। जब इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करता हूँ तो जीरो जीरो और ये कितना आ गया चार। तो यहाँ पे कितना आया तुम्हारा ये बीस पॉइंट दो चार इंटू में कितना आया तुम्हारा ये चार। नीचे देखता हूँ तो समझने की कोशिश करना, बहुत प्यार से समझना इस चीज़ को। नीचे ये चीज़ ऐसे लिखी हुई है जीरो पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर, यहाँ पे देखा zero point five into nineteen point nine nine, तो भाई यहाँ से zero point two five, zero point two five common ले लूँ, ये इस तरीके से कॉमन आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ बच जाएगा zero point two five plus nineteen point one nine nine, nineteen point nine nine. अगर मैं इसको ऐड करता हूँ तो पाँच, ये क्या कितना चार आएगा, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारे पास दो आ जाएगा, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारे पास बीस आ गया, ठीक है। इन दोनों का एडिशन पे क्या है ये है, और उसके बाद मल्टीप्लाई में क्या है जीरो पॉइंट टू फाइव है, ठीक है। तो इस चीज़ से क्या बन करके आया मेरे पास, क्या बन करके आया इस चीज़ से मेरे पास ये चीज़ बनकर आई, क्या बन करके आई जीरो पॉइंट टू फाइव इंटू कितना है ट्वेंटी पॉइंट टू फोर है, इस चीज़ से ये चीज़ कट गई है, ठीक है। अब ये डिवाइड है तो डिवाइड क्या करते हैं, जब भी मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो क्या होता है भाई, नीचे वाली चीज़ ऊपर जाती है और ऊपर वाली नीचे आती है, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा zero point two five upon four आ जाएगा। ये हटाऊंगा जीरो तो दो जीरो यहाँ पे आ जाएंगे। समझ में आया कि नहीं आया? तुम बोलोगे बिल्कुल समझ में आ गया। अगर मैं देखता हूँ इससे इसको काटता हूँ तो कितना आएगा पाँच आएगा, इससे इसको काटता हूँ तो सौ आ जाएगा। तो आंसर कितना आया तुम्हारा जीरो पॉइंट जीरो पाँच आ गया। कितना आ गया जीरो पॉइंट जीरो पाँच, ऑप्शन ए है। समझ में आया कि नहीं आया किस तरीके से अपन क्वेश्चंस को करेंगे? क्वेश्चन पेपर में जिस तरीके से करना है मैं वो तरीके बता रहा हूँ आपको। मैं बहुत कुछ समझा चुका हूँ आपको BASIC से, लेकिन पेपर में जो तरीका तुमको लगाना है मैं भी इस तरीके से लगाता इसको। समझ में आया कि नहीं आया? तो वो तरीका मैंने तुमको बताया। आगे बढ़ो, बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन है अपने, ठीक है, मेंस के क्वेश्चन है और कुछ भी नहीं। देखो इस क्वेश्चन को देखो, कितने कितने सारे क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ भाई। A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equals to कितना दे रखा है, एक सौ पचहत्तर दे रखा है।
A plus B plus C कितना दे रखा है तुम्हारे को, सात दे रखा है। तुमसे क्या पूछ रहा है भाई, A B plus B C plus C A, तो तुम बोलोगे भाई एक सौ पिचहत्तर इक्वल्स टू सात, सात का स्क्वायर करोगे फोर्टी नाइन आएगा, minus three into A B plus B C plus C A आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है, इससे इसको उड़ाओगे तो कितना आएगा भाई, पच्चीस आएगा, ठीक है। इस minus three A B C इसको इधर ले आओगे तो ये पॉजिटिव का हो जाएगा, A B plus B C plus C A, ठीक है। और ये 49 में से कितना जाएगा तुम्हारा, 25 जाएगा, तो कितना बचेगा 24, कितना आएगा 24, 24 और ये तीन क्या होगा, इसको डिवाइड करेगा, इससे इसको उड़ाओगे तो कितना आएगा तुम्हारा आंसर आठ आ गया है। हटाओ, आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, अभी थोड़ी देर पहले डिट्टो ऐसा का ऐसा क्वेश्चन करवाया है, ठीक है। अब देखो क्या दे रखा है, x square plus four y square equal to seventeen, x y की वैल्यू कितनी दे रखी है, दो दे रखी है। ध्यान से समझने की कोशिश करना इस क्वेश्चन को, बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। X square plus four y square में मैं यहाँ पे क्या ऐड करूँ कि ये पूरा परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तो समझने की कोशिश करना क्या है। यहाँ पे अगर मैं देखूं, ये देखो एक्स स्क्वायर है मतलब ये एक्स से बना है, और ये फोर वाई स्क्वायर है मतलब ये किससे बना है, टू वाई से बना है। और अगर मैं इसी का होल स्क्वायर देखता हूँ तो तुम बोलोगे क्या आएगा, x square plus four y square plus two into two four x y आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो मेरे को यहाँ पे क्या ऐड करना है, फोर एक्स वाई ऐड करना है, तो मेरे को यहाँ पे भी फोर एक्स वाई ऐड करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है भाई, कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। अगर मैं इस चीज़ को देखता हूँ तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाता है, क्या बनता है, एक्स प्लस टू वाई का होल स्क्वायर बन गया है। यहाँ पे एक्स वाई की वैल्यू दे रखी है कितनी है, दो है, तो चार इंटू दो करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आठ, आठ में सत्रह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, ये पच्चीस आ जाएगा। समझ में आया? अगर इस चीज़ को देखता हूँ तो ये क्या होगा तुम्हारा एक्स प्लस टू वाई की वैल्यू जो है तुम्हारी किसके बराबर आ गई, पाँच के बराबर आ गई। समझ में आया कि नहीं आया? अब तुमसे क्या पूछ रहा है, इसी का क्यूब पूछ रहा है, मतलब क्या पूछ रहा है, एक्स क्यूब, ठीक है मेरे भाई, प्लस क्या बोल रहा है, इसका क्यूब, तो कितना है एट वाई का क्यूब। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो तुम बोलोगे इसका होल क्यूब कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। जब मैं इसका होल क्यूब करूंगा तो आंसर आ जाएगा। तो क्या हो गया, x cube plus eight cube plus तुम बोलोगे three into two into x y आएगा, एक्स वाई की वैल्यू कितनी है टू, और फिर कितना आएगा एक्स प्लस टू वाई, इसकी वैल्यू कितनी है पाँच, बराबर कितना आएगा तुम्हारा, तुम बोलोगे पाँच का क्यूब वो कितना है एक सौ पच्चीस है। समझ में आया? तो ये कितना हो गया मेरे भाई दस, और ये कितना हो गया साठ, एक सौ पच्चीस में से साठ गया तो कितना आएगा तुम्हारा पैंसठ आएगा। हटाओ, आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो और क्या दे रखा है, if two x square minus seven x plus five equals to zero then what is the value of x square plus twenty five upon four x square. समझने की कोशिश करना, इसमें क्या करोगे, एक्स से डिवाइड करोगे, तो जब एक्स से डिवाइड करोगे इसी तरीके से करोगे, ठीक है, ऐसे ही करोगे, ठीक है। अगर इस चीज को देखूं, ये जो तुमसे पूछ रहा है ये कैसे बनेगा, तुम बोलोगे बनेगा x plus five upon two x से बनेगा। ये किससे बनेगा, x plus five upon two x से बनेगा। देखो ये कट गया है तुम्हारा, तमीज से देखोगे तो कट गया, इस x से ये स्क्वायर कट गया, तो तुम्हारे पास कितना है x plus five upon x equals to कितना आ गया तुम्हारे पास सेवन आ गया। लेकिन मेरे को क्या चाहिए, x plus five upon two x चाहिए, मतलब मेरे को यहाँ पे टू चाहिए, तो क्या करो इसमें पूरे में डिवाइड कर दो टू से, तो ये कितना हो जाएगा two x upon two plus five upon two x equal to seven by two हो जाएगा। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, ये कट गया। तो तुम्हारे पास क्या आ गया भाई, x plus five upon two x equals to कितना आ गया, सेवन आ गया। अब इसका होल स्क्वायर करोगे तो तुम्हारे पास कितना आ जाएगा, x square twenty five upon four x square, ये कितना हो जाएगा forty nine minus two into क्या आएगा तुम्हारा, तुम बोलोगे ये जो है ना फाइव अपॉन टू, ये कितना हो गया फाइव अपॉन टू, इससे ये कट गया, हाँ क्या गलती कर दी, two five upon two, two आएगा, ठीक है, माइनस का, क्या गलती कर दी अपन ने, कहाँ गलती कर दी, अच्छा सेवन बाई टू है ना, तो यहाँ पे फोर भी तो आएगा, ये रहा सेवन बाई टू है भाई, सेवन बाई टू है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आएगा तुम्हारा, ये फोर आएगा जब इसका स्क्वायर करोगे। तो इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, तुम बोलोगे ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी फोर्टी नाइन में से माइनस करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ट्वेंटी नाइन अपॉन फोर आएगा, और इसका मतलब कितना है सात एक बटा चार। ऑप्शन कौन सा सही है तुम्हारा, बी। आगे बढ़ो, क्वेश्चन देखो दूसरा। अब ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए है, खुद से करना तुम्हारे को, बहुत ईजी क्वेश्चन है, अभी करा था फर्स्ट क्वेश्चन जो करा था वैसा ही क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखो, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये। क्या दे रखा है, if x minus one upon x equals to five x is not equals to zero, then what is the value of x की power six plus three x cube minus one upon x की power six minus eight x cube minus one equals to क्या होगा, ठीक है। तो देखो भाई, पहले तो इसको पकड़ने की कोशिश करा करो, इसको मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक अच्छी फॉर्म में बनाना पड़ेगा, जिससे मैं क्या कर लूँ, क्वेश्चन सॉल्व कर लूँ, मतलब इससे मैं जो चीज़ बना सकता हूँ उस फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। अभी कितना है भाई, x की पावर सिक्स, इसको मैं डिवाइड कर रहा हूँ एक्स क्यूब से, मतलब मैं क्या कर रहा हूँ इसमें और इसमें दोनों में क्या कर रहा हूँ एक्स क्यूब से डिवाइड कर रहा हूँ। तो ये कितना आएगा plus three x cube upon कितना आएगा x cube minus one upon x cube upon में कितना आएगा, तुम बोलोगे एक्स की power six upon x cube minus eight x cube upon x cube minus one upon x cube. ये कट गया है यहाँ पे, ये भी कट गया है यहाँ पे, ये इससे पावर थ्री रह जाएगी ऊपर, तो क्या आया तुम्हारा x cube minus one upon x cube plus three आया है, और यहाँ पे कितना आया तुम बोलोगे x cube minus one upon x cube minus eight आया है, ठीक है मेरे भाई। अगर मैं देखता हूं कि x minus one upon x equals to five है, तो तुमको पता होना चाहिए कि x cube minus one upon x cube कितना होता है, तुम बोलोगे एक सौ चालीस होता है। एक सौ चालीस प्लस तीन और नीचे कितना आएगा एक सौ चालीस माइनस आठ। अगर मैं इसको देखता हूं तो ये कितना हो गया तुम्हारा वन फोर्टी थ्री और ये कितना हो गया तुम्हारा वन थर्टी टू। ग्यारह से दोनों कट रहे हैं, ये कितना आएगा तुम्हारा तेरह और ये कितना आएगा बारह। तो तेरह अपॉन बारह इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
आगे बढ़ो, मैंने बोला था ना एक और क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन को मैं तमीज से देखूंगा तो ही सॉल्व होगा ये, नहीं तो नहीं होगा ये क्वेश्चन, कभी भी सॉल्व नहीं होगा। तुम इसको बहुत टाइम लगा दोगे, ठीक है, कैलकुलेट करने में, इसका स्क्वायर निकालोगे, उसका क्यूब निकालोगे, उस तरीके से सॉल्व करोगे, उस तरीके से सॉल्व नहीं करने होते हैं क्वेश्चन। अपन को क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो एक सही तरीका ढूंढना होता है, ठीक है। क्या करना होता है, एक सही तरीका ढूंढना होता है जिससे अपन जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को कर पाए। देखो ध्यान से समझने की कोशिश करो इस क्वेश्चन को, क्या दे रखा है बाहर 27 दे रखा है, इंटू क्या दे रखा है तुम्हारे को 0.25 का क्यूब दे रखा है, बाहर कितना दे रखा है 125 दे रखा है, और अंदर कितना दे रखा है 0.05 का क्यूब दे रखा है। भाई ये जो है ना 27, ये तीन का क्या होता है क्यूब होता है। तो अगर मैं इसको इसके अंदर भेजूं तो कितना जाएगा अंदर, तुम बोलोगे तीन जाएगा अंदर, ना कि 27 जाएगा अंदर, ठीक है। तो अंदर जाएगा जब तीन और 25 से इंटू होगा तो कितना बनाएगा 0.75 का क्या बनाएगा ये क्यूब बनाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? और जब इस पांच को इसके अंदर भेजूंगा तुम बोलोगे मतलब 125 का क्या जाएगा अंदर पांच जाएगा, और इसको अंदर भेजूंगा तो कितना जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा 0.25 का क्यूब हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? और बीच में क्या चल रहा है प्लस चल रहा है, ठीक है। और अब मैं नीचे देखता हूं तो ये तुम्हारे को क्या दे रखा है ए स्क्वायर, मतलब इसका स्क्वायर दे रखा है, तो मतलब तुम्हारे को समझने की जरूरत है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारे को थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है। तुम्हारा जब ये जो है ना A A cube A cube plus B cube, तो ये क्या होता है तुम्हारे इस फॉर्मूले को अगर तुमको ध्यान है ना तो तुमको नीचे समझने की जरूरत है। ये कितना होगा इस तरीके से होगा, और अंदर कितना आता है A square plus B square minus A भी आता है। मेरे को माइनस भी दिख गया है, मेरे को ए स्क्वायर भी दिख गया है, मतलब मेरे को ये दोनों चीजें ढूंढनी है इन दोनों चीजों के अंदर कि ये कैसे बनेगी। तो ध्यान से देखूं तो ये कितना है जीरो पॉइंट फाइव जीरो भी हो सकता है ये, अरे जीरो लगा सकता हूं ना, फाइव जीरो कोई प्रॉब्लम है? तुम बोलोगे नहीं। और एक चीज बताओ कि मैं क्या जीरो पॉइंट फाइव जीरो को क्या ऐसे लिख सकता हूं zero point seven five minus zero point two five, अरे लिख सकता हूं नहीं लिख सकता हूं? तुम बोलोगे बिल्कुल लिख सकते हो। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? अरे भाई पिचहत्तर में से पच्चीस का तो पचास ही तो बचेगा, मेरे को जीरो पॉइंट फाइव जीरो ही तो चाहिए। तो ये कितना आया माइनस का zero point two five into यहाँ पे कितना आएगा तुम्हारा zero point seven five minus zero point five zero आएगा। कितना आएगा सॉरी टू फाइव आएगा, क्योंकि अपन को पचास तो चाहिए चाहिए। कितना आएगा तुम्हारा टू फाइव आएगा। तो यहाँ पे कितना आया तुम्हारा टू फाइव आ गया, ठीक है मेरे भाई। अब समझने की कोशिश करना है, इसको अंदर इंटू करना है, इसको यहाँ पे इंटू करना है। ऊपर क्या है तुम्हारा A cube plus B cube, तो तुम बोलोगे क्या होता है तुम्हारा ए प्लस बी, तो कितना आएगा zero point seven five plus zero point two five, ठीक है। अंदर कितना आएगा तुम बोलोगे जीरो पॉइंट सेवन फाइव का स्क्वायर प्लस जीरो पॉइंट टू फाइव का square minus zero point two five into zero point seven five आएगा। कोई प्रॉब्लम? और नीचे क्या आ रहा है तुम बोलोगे जीरो पॉइंट सेवन फाइव का होल स्क्वायर, ये कितना होगा देखो ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा माइनस का zero point two five into zero point seven फाइव और ये कितना हो गया प्लस का जीरो पॉइंट टू फाइव का होल स्क्वायर। अगर मैं इस चीज को देख रहा हूं, नीचे वाली चीज को, और इस चीज को देख रहा हूं, तो ये सेम बन चुकी है और ये कट गई है, ठीक है। तो अपना आंसर कितना आएगा zero point seven five plus zero point two five, और इसका मतलब कितना आएगा आपका वन पॉइंट जीरो जीरो। तो इसका आंसर कितना आया तुम्हारा, तुम बोलोगे वन आया है इसका आंसर। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब इस क्वेश्चन को देखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वही फैक्ट मैंने क्या बोला था, इस परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा, रूट आता है। सबसे पहले देखो यहाँ पे कुछ क्या कर सकते हो तुम, वो चीज करने की कोशिश करना कि तुम क्या कर सकते हो यहाँ से। If eight plus two root three upon three root three plus five equals to है आपका a root three minus b, then what is the value of a plus b. समझने की कोशिश करना, बहुत ईजी क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, नीचे ये रूट दिख रहा है मेरे को, और इसको मेरे को क्या करना पड़ेगा, रैशनलाइज करना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा eight plus two root three upon में कितना आएगा three root three plus five. अब ऊपर नीचे करना पड़ेगा, इसके अपोजिट साइन से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Three root three minus five upon में थ्री रूट थ्री माइनस का फाइव, ठीक है। अगर अब मैं इन दोनों को देखता हूं तमीज से, तो क्या होगा तुम्हारा, ये a plus b a minus b बनेगा, और ये क्या बनाएगा, a square minus b square बनाएगा। जब इसका होल स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, तुम बोलोगे तीन का स्क्वायर, ये कितना आएगा सत्ताईस, और ये कितना आएगा पच्चीस। सत्ताईस माइनस पच्चीस करोगे तो नीचे कितना आएगा, दो आएगा। तो ये कितना आया तुम्हारा eight plus two root three multiply में ये three root three minus five upon में कितना आया तुम्हारा टू आ गया। अगर देखो इन दोनों में से देखो टू कॉमन आ रहा है, तो टू कॉमन आएगा, इससे ये कह रहा चार और ये टू कट गया, तो तुम्हारे पास कितना आया फोर प्लस रूट थ्री और इंटू में कितना है three root three minus five है, और इक्वल्स टू क्या चल रहा है यहाँ पे आपका, ये किसके इक्वल चल रहा है, a root three minus b के चल रहा है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, a root three minus b चल रहा है। अब ये क्या होगा, चार इससे मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, तो कितना आएगा ये आपका ट्वेल्व रूट थ्री आएगा, ठीक है। फिर ये चार इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना आएगा आपका, आप बोलोगे बीस आ जाएगा माइनस का, ठीक है। ये तीन इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना आएगा तुम्हारा प्लस का नौ आ जाएगा, ठीक है। और ये तीन इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस का कितना आएगा फाइव रूट थ्री आएगा, और ये कितना है a root three minus b है। अब देखो बारह रूट थ्री में से पांच रूट तीन गया तो कितना आएगा तुम्हारा सात रूट तीन आएगा। और देखो इन दोनों को देखता हूं तो यहाँ पे कितना आएगा माइनस का ग्यारह आएगा, और ये कितना चल रहा है ए रूट तीन माइनस का बी चल रहा है। अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ इन दोनों को कंपेयर करता हूं तो तुम बोलोगे ए की जो वैल्यू आ गई भाई सात आ गई है और बी की जो वैल्यू ग्यारह आ गई है। तुमसे क्या पूछा है भाई, ए प्लस बी पूछा है, तो ग्यारह प्लस सात आंसर कितना आ गया तुम्हारा अट्ठारह। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, if x plus sixteen upon x equals to eighteen है then the value of, क्या पूछ रहा है, x square plus thirty two upon X square equals to क्या होगा, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है। मेरे को यहाँ पे आठ चाहिए, मैं x की ऐसी क्या वैल्यू डालूं कि आठ आ जाए। तुम बोलोगे अगर मैं x को इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे थर्टी टू है तो बनाने में पता नहीं तुम किस तरीके से बना पाओगे इसको। तुम दो तरीके से सॉल्व करते हो, तो वैल्यू पुटिंग से कर दो हिट एंड ट्रायल लगा करके, और एक आप क्या करो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना दो, ये एक स्क्वायर हो जाएगा प्लस सिक्सटीन, ये कितना हो जाएगा एट एक्स हो जाएगा, ठीक है। उस तरीके से एक्स की वैल्यू निकालो तो एक्स की वैल्यू जो आ जाएगी वो यहाँ पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, वैल्यू पुटिंग। मेरे को दिख रहा है कि अगर मैं यहाँ पे चार डाल देता हूँ, क्या एक्स की वैल्यू यहाँ पे चार पुट कर देता हूँ, यहाँ पे चार पुट कर देता हूँ, यहाँ पे कितनी चार पुट कर देता हूँ, तो देखो इस चार से इसको काटोगे तो कितना आएगा, चार आएगा। चार प्लस चार कितना बना दिया मेरा, आठ बना दिया। समझ में आया? तो ये क्वेश्चन सेटिस्फाई हो गई चार पे। तो ठीक है भाई, ये कितना हो गया तुम्हारा, चार का स्क्वायर सोलह हो गया, ये चार का स्क्वायर सोलह हो गया, इस सोलह से इस बत्तीस को काटोगे कितना आएगा, दो आएगा। सोलह प्लस दो करोगे तो आंसर कितना आएगा तुम्हारा, अट्ठारह आएगा। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखो क्या करना पड़ेगा, if x bracket तीन माइनस दो upon x equals to three upon x then the value of x cube minus one upon x cube. बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये जो x है इसको अंदर भेजो यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा, तुम बोलोगे थ्री एक्स माइनस टू हो जाएगा, और ये कितना चल रहा है तुम्हारा, थ्री एक्स चल रहा है। समझ में आया कि नहीं आया? जो x है उनको पास में ले आओ, इस वक्त थ्री एक्स को इधर लेकर आओ, तो ये कितना हो जाएगा, three x minus three upon x equals to कितना हो गया तुम्हारा, टू हो गया। ये मेरे को यहाँ पे और यहाँ पे थ्री कॉमन दिख रहा है, तो मैं कॉमन लूंगा, ये कितना हो जाएगा x minus one upon x equals to कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इस थ्री को नीचे भेज दो, कितना हो जाएगा x minus one upon x equals to two upon three आ गया है, ठीक है मेरे भाई। और मेरे को क्या निकालना है, x cube minus one upon x cube, खुद से निकालना। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो क्या दे रखा भाई, if x square plus one upon x square equals to seven है, then the value of x cube plus one upon x cube equals to क्या होगा, ठीक है मेरे भाई। बहुत इजी क्वेश्चन है ये। क्या दे रखा भाई, x square plus one upon x square, अगर मेरे को उसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना तो तुम बोलोगे यहाँ पे दो ऐड कर दो, तो मेरे को दो यहाँ पे भी ऐड करना पड़ेगा साथ में, तो ये कितना आ जाएगा x plus one upon x का होल स्क्वायर किसके बराबर आएगा, नौ के बराबर आएगा। तो x plus one upon x की जो वैल्यू आ गई मेरे भाई वो कितनी आ गई आपकी, तीन आ गई है। तो x cube plus one upon x cube की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, अट्ठारह आएगी। तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, बहुत इजी क्वेश्चन है। If root x plus one upon root x equals to three है, then the value of x cube plus one upon x cube equals to क्या होगा। तो भाई इसका पहले मेरे को होल स्क्वायर करना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा x plus one upon x नौ, कितना आएगा तीन का स्क्वायर नौ माइनस दो सात आ जाएगा ये। समझ में आया, x plus one upon x equals to कितना आ गया, सात आ गया। समझ में आया कैसे आया सात, ठीक है। अब तुमसे कैसे क्या पूछ रहा है, x cube plus one upon x cube पूछ रहा है, तो ये कितना होता है भाई थ्री के, मतलब के क्यूब माइनस थ्री के, तो ये कितना आएगा, तुम बोलोगे three forty three minus twenty one करूंगा तो मेरा आंसर कितना आएगा, थ्री ट्वेंटी टू आएगा।
आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो और बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है भाई, if x minus three upon x equals to six है then the value of x की पावर फोर माइनस सत्ताईस upon x square upon x square minus three x minus three है। तो तुम बोलोगे भाई यहाँ पे मेरे को साफ दिख रहा है एक्स से डिवाइड करना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी एक्स से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है मेरे भाई। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक्स से डिवाइड कर दूंगा, इसमें भी एक्स से डिवाइड कर दिया, इसमें भी एक्स से डिवाइड कर दिया, इसमें भी एक्स से डिवाइड कर दिया। कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, तुम बोलो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस एक्स से ये एक्स कट गया, इस एक्स स्क्वायर से ये, इस एक्स से ये एक्स स्क्वायर कट गया, इससे यहाँ पे ये कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे भी तो एक्स से करूंगा, तो मेरे पास ये चीज़ क्या बन करके आएगी, तुम बोलोगे बन करके आएगा x cube minus twenty seven upon x cube, ठीक है। और यहाँ पे कितना आ जाएगा, तुम बोलोगे x minus three upon x minus three आ जाएगा, ठीक है मेरे भाई। इस तरीके से क्वेश्चन को देखना था, क्वेश्चन हो चुका है, बहुत इजीली हो चुका है क्वेश्चन, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि समझने की कोशिश करना, इसी का मेरे को क्या चाहिए, क्यूब चाहिए, ये इसी का तो क्यूब है, तो बना दो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्या आएगा, सिक्स का क्यूब कितना होता है, टू वन सिक्स आएगा, माइनस थ्री के मतलब इंटू सिक्स आएगा, लेकिन ये जो थ्री है ये भी तो आएगा यहाँ पे, तो ये थ्री हो गया, तो ये कितना हो गया नौ, और ये कितना हो गया छः चौवन हो गया। तो यहाँ पे फिफ्टी फोर माइनस कर दोगे तुम तो ये कितना आ जाएगा दो, और ये कितना आ गया वन सेवेंटी टू आ गया, ठीक है। कितना आ गया वन सेवेंटी टू आ गया, ठीक है मेरे भाई, हाँ वन सेवेंटी टू आ गया। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, वन सेवेंटी टू आ गई। कुछ गलती कर दी क्या, अच्छा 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 हाँ, ये यहाँ पे क्या आएगा, बीच में प्लस आएगा यार, माइनस है ना, देखो ये माइनस वाला है, अरे अपने पास ये चीज़ गिवन है x minus three upon x equals to क्या सिक्स गिवन है। अपन से पूछ रहा है x cube minus twenty seven upon x cube, तो ये क्या होगा, तुम बोलोगे के क्यूब मतलब छः का क्यूब कितना आएगा दो सौ सोलह, ठीक है, प्लस थ्री के मतलब सिक्स, अब ये जो सत्ताईस का तीन है ये भी तो आएगा यहाँ पे, तो ये कितना हो गया तुम्हारा चौवन, तो इसमें चौवन ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये दो सौ सत्तर हो जाएगा, कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा। तो ये कितना आ गया तुम्हारा दो सौ सत्तर, समझ में आया कि नहीं आया? तो इसकी वैल्यू कितनी आई तुम्हारी दो सौ सत्तर आ गई है, ठीक है। और नीचे वाले की इसकी वैल्यू क्या है तुम्हारे पास ऑलरेडी गिवन है, इसकी वैल्यू तो कितनी है छः, छः माइनस तीन करोगे कितना आएगा तीन, तो दो सौ सत्तर अपॉन तीन करोगे तो आंसर कितना आएगा तुम्हारा नाइन्टी, करेक्ट आंसर। आगे बढ़ो, इस क्वेश्चन को देखो, one of the best question है और आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा जिसे बोलते हैं ना अच्छा क्वेश्चन। रैशनलाइजेशन पे होगा ये क्वेश्चन, पूरा रैशनलाइजेशन करना पड़ेगा आपको। The value of five minus eight plus two root fifteen upon four minus one upon eight plus two root fifteen is equals to क्या होगा, ठीक है। ध्यान से समझने की कोशिश करना इस क्वेश्चन को, क्या है five minus eight plus two root fifteen upon four minus one upon eight plus two root fifteen.
ये यहाँ पे नीचे रूट दिख रहा है, मेरे को इसको हटाना, तो आप बोलोगे इसका रेशनलाइजेशन कर दो। ये कितना हो जाएगा eight minus two root fifteen upon में कितना आएगा eight minus two root fifteen आएगा, ठीक है भाई। अभी नीचे क्या बनेगा A square minus B square बनेगा, आठ का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा चौंसठ आएगा, ठीक है। और टू रूट फिफ्टीन का स्क्वायर करोगे, दो का स्क्वायर करोगे चार, और रूट फिफ्टीन का करोगे पंद्रह, पंद्रह इंटू चार करोगे तो कितना आएगा साठ आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? तो नीचे कितना आएगा तुम्हारा चार आएगा। तो ये कितना हुआ तुम्हारा माइनस का पाँच माइनस आठ प्लस दो रूट पंद्रह अपॉन चार, ठीक है, माइनस ये कितना हुआ eight minus two root fifteen upon में कितना आएगा तुम्हारा चार। अगर मैं तमीज से देखता हूं तो यहाँ देखो ये माइनस है, ये अंदर जाएगा तो ये कितना आएगा five minus eight minus two root fifteen, समझ में आ रहा है। और ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस का एट प्लस का टू रूट फिफ्टीन अपॉन में कितना हो गया चार हो गया, ठीक है। तो इससे ये कट गया तो कितना आएगा माइनस का तुम्हारे पास कितना आएगा भाई आठ आठ सोलह आएगा, तो कितना आएगा सोलह अपॉन चार, तो कितना आएगा चार आएगा। तो आंसर कितना आएगा तुम्हारा एक। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आया तुम्हारा एक आया। समझ में आया कि नहीं आया कि अगर अपन ने ये जो माइनस ये अंदर जाएगा ना, इससे जब मल्टी इसको तुम करोगे सॉल्व तो ये माइनस अंदर जाएगा तो एट क्या हो जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो ये भी तो माइनस का होगा भाई। समझ में आया कि नहीं आया? और ये माइनस जब अंदर जाएगा तो एट माइनस का हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा। समझ में आया? बाकी बहुत ईजी था इसको सॉल्व करना, एलसीएम लेकर के सॉल्व हो जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व हो गया, बहुत ईजी क्वेश्चन था और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, ठीक है। तो भाई ये क्वेश्चन तुम्हारे कहीं के हैं 2020, ठीक है, मतलब 2019 के क्वेश्चंस थे आपके, मेंस 2019 के क्वेश्चंस थे आपके, किसके मेंस 2019, ठीक है। और आज जो अपने क्वेश्चंस की क्लास है Algebra की बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, बिल्कुल तरीके से कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। तो यही थी वीडियो। अब केवल एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बचा है, वो आपको कल मिल जाएगा वीडियो, मतलब आज ही मिल जाएगा, आज शाम तक वीडियो मिल जाएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, और फिर आप फ्री हैं Algebra से, ठीक है। आप लोगों को खुद को पता लग रहा होगा किस लेवल से अपन मैथ्स पढ़ रहे हैं, ठीक है, मज़ा भी आ रहा होगा। तो अगर मज़ा आ रहा है ना तो शेयर करा करो, ठीक है। तो यही थी वीडियो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a great day, take care.